इजराइल के साथ अगर आप खड़े देशों की संख्या देखेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा भी है और वो काफ़ी ताकतवर भी देश है। फिलिस्तीन के साथ दो तरह से देश खड़े हैं, उसके बारे में बताऊं उससे पहले मैं आपको बताऊं, इजराइल के साथ में आप पूरा का पूरा एक मान के चलिए कि पूरा का पूरा जो पश्चिमी ताकतों का एक समूह है, अमेरिका हो, ब्रिटेन हो, जर्मनी हो, फ्रांस हो, ये सारे के सारे बड़े और ताकतवर जो देश हैं पश्चिम के, वो अधिकतर इजराइल के साथ में खड़े हैं। दूसरा एक एक जो डोमेन है वो है नॉन अलाइंड, यानी कि इसराइल और फिलिस्तीन दोनों की तरफ से जो एक बातचीत के लिए या फिर वॉर ख़त्म करने के लिए बातचीत की जा रही है, ह्यूमैनिटेरियन एड दिया जा रहा है, उसमें भारत जैसे कई देश हैं जो कि नॉन अलाइंड हैं, जिनकी फॉरेन पॉलिसी ना इसराइल के लिए है ना फिलिस्तीन के लिए है या फिर दोनों के लिए है अपने अपने मुद्दों को लेके। दूसरी ओर अगर आप देखेंगे फिलिस्तीन की तरफ में दो तरह से लोग खड़े हुए हैं। उन देशों को आप सिंपली इस तरह से डिवाइड कर सकते हैं कि कुछ डायरेक्टली खड़े हैं, कुछ पीछे से फिलिस्तीन के साथ में हैं। जो डायरेक्टली सामने आए हैं अब तक उनमें है सबसे ज़्यादा अगर आप देखेंगे तो ईरान और लेबनान और रूस और चीन, इस तरह के देश जो कि प्राइमरीली आप देखें तो अमेरिका के दुश्मन हैं, और क्योंकि इसराइल के साथ में अमेरिका खड़ा है, पश्चिम की बाकी ताकतें खड़ी हैं, इसी वजह से जो अमेरिका के दुश्मन हैं वो फिलिस्तीन के साथ खड़े हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन एक सेकेंड रिंग भी है, सेकेंड रिंग है उन देशों की जो कि पैसिव तरीके से, इनडायरेक्ट तरीके से फिलिस्तीन के साथ में है, और उसमें अधिकतर अरब और मुस्लिम वर्ल्ड है। इसराइल के अगले कदम में जो सबसे प्राइमरी ऑब्जेक्टिव और सबसे प्राइमरी फोकस है वो है गाजा पर कूच करना। गाजा में एंटर नहीं करना ये इसराइल के लिए ऑप्शन है नहीं। कम करें, ज़्यादा करें, आज करें, आ, कल करें, ये सब कुछ बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। लेकिन इसराइल के अगले कदम में सबसे महत्वपूर्ण है गाजा पर किसी तरह से एंटर करना। लेकिन उसमें दो चार फैक्टर्स हैं जिस वजह से अगले कदम लेने में इसराइल को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें और कॉम्प्लेक्सिटी जिसे कहते हैं, डायनेमिक फैक्टर्स जो हैं, वोलेटाइल फैक्टर्स हैं, वो आ रहे हैं। सबसे पहला फैक्टर है बंधकों का। ध्यान दीजिएगा कि लगभग दो सौ बंधक अभी भी, जिसमें इजरायली नागरिकों के अलावा कई विदेशी नागरिक भी हैं, वो गाजा पट्टी पर हैं, हमास के कब्जे में हैं। दूसरा फैक्टर है जब ज़मीन से अब जब भी टैंक्स जाएंगे तब हमास ने भी काफ़ी ज़्यादा तैयारी इजरायली डिफेंस फोर्सेस के लिए करके रखी है, और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गाजा पट्टी पर नागरिकों की भी, सिविलियंस की और साथ ही साथ इजरायली डिफेंस फोर्सेस को भी काफ़ी ज़्यादा जान माल का नुकसान हो सकता है। तीसरा फैक्टर है और वो ये है कि यह किस तरह से डिप्लोमेसी के ज़रिए एक फैक्टर को एंट्री किया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा जो बंधक हैं उनको छुड़ाया जाए और साथ ही साथ गाजा पट्टी पर नागरिकों को हटाया जाए वहां से। तो कई इस तरह के फैक्टर्स हैं जिस वजह से इजरायली डिफेंस फोर्सेस अगला कदम उठाने से थोड़ा सा रुक रही हैं, झिझक रही हैं और काफ़ी ज़्यादा टैक्टिकल लेवल पर प्लानिंग की जा रही है, विशेष तौर पर हमास की सुरंगों को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि वो आ, सबसे लीथल, सबसे आ, जो इम्पोर्टेंट ऑब्स्टिकल जिसे कह सकते हैं इजरायली डिफेंस फोर्सेस के लिए, वो निकल कर सामने आ रहा है। उसके अलावा अगर आप देखें इजरायली डिफेंस फोर्सेस जिस तरह से अगले कदम को लेकर रुक रही हैं, उसके पहले जो दो तीन फैक्टर्स होते हैं वो पूरा किया जा रहा है इजरायली डिफेंस फोर्सेस द्वारा। सबसे पहला है कि आगे कूच की तैयारी, लेकिन कूच करने से पहले जो एक दूसरा कदम उठाया जा रहा है वो है ज़्यादा से ज़्यादा हवाई बमबारी करके, मिसाइल्स और रॉकेट्स का इस्तेमाल करके, ड्रोन्स और हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट्स का इस्तेमाल करके हमास का जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर है गाजा पट्टी पर उसे किसी तरह से खत्म किया जाए या फिर कम से कम आ, आ, रखा जाए, ताकि जो रेजिस्टेंस मिल सकता है, जो रुकावटें आ सकती है इजरायली डिफेंस फोर्सेस को गाजा पट्टी पर जाने के समय, वो किसी तरह से कम से कम किया जाए। और उसके बाद में छोटी छोटी टुकड़ियों के तौर पर इजरायली डिफेंस फोर्सेस गाजा पट्टी में एंटर कर सकती हैं और बंधकों के साथ साथ जो हमास के आतंकी हैं उनको नष्ट किया जा सकता है। लेकिन अभी क्योंकि बहुत सारे वेरिएबल्स जिसे कहते हैं वॉर वेरिएबल्स, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिस वजह से इजरायली डिफेंस फोर्सेस अभी पहले स्टेज पर ही हैं जहां पर हवाई बमबारी कर रही हैं। उसके बाद में दूसरे और तीसरे स्टेप को फॉलो किया जाएगा जो कि होगा अंदर जाना और फिर बंधकों के साथ साथ जो हमास के आतंकी हैं उनको ढूंढ निकालना। और ये तीन मेन ऑब्जेक्टिव्स रख के इजरायली डिफेंस फोर्सेस आगे की प्लानिंग कर रही हैं। ये कह पाना मुश्किल है, शायद अभी तक इजरायली डिफेंस फोर्सेस ने भी ये तय नहीं किया है कि वो कब जाएंगे, कहाँ से जाएंगे, कैसे जाएंगे। एक डाइवर्जनरी टैक्टिक्स भी हो सकती है, जिस तरह से टैंक्स और आर्टिलरी गन्स और ग्राउंड इन्वेजन की तैयारी की जा रही है वो केवल दिखाने के लिए हो सकता है। समंदर से शायद इजरायली डिफेंस फोर्सेस एक साथ में कूच करे, क्योंकि वहां पर वो सरप्राइज दे सकते हैं हमास के आतंकियों को गाजा पट्टी से। और दूसरी बात अगर हम ध्यान दें तो बंधकों से भी छुड़ाने में, बंधकों को भी हमास के चुंगल से छुड़ाने में वहां से ज़्यादा आसानी हो सकती है। कम से कम गाजा पट्टी के नागरिकों की जान जाए, कम से कम इजरायली डिफेंस फोर्सेस के सोल्जर्स की जान जाए। तो इस तरह से बहुत सारे फैक्टर्स की तैयारी की जा रही है, लेकिन वो आज होगा, कल होगा, चार दिन बाद होगा या फिर चार हफ्ते बाद होगा, ये शायद इजरायली डिफेंस फोर्सेस ने भी अभी तक तय नहीं किया है। कैमरामैन मान के साथ मैं आशीष सिंह, इजराइल के तेल अवीव से ABP News के लिए।